Hello friends, welcome back to my YouTube channel tech and tricks. और दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं, अगर आपके पास भी है यहाँ पे एम आई कंपनी का फ़ोन या कि रेडमी कंपनी का फ़ोन और इसका दोस्तों वर्जन है Miui 13, तो आप दोस्तों इसका Frp bypass करना चाहते हो तो कैसे कर सकते हैं, आइए जानते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको सेटअप करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे जब पूरा सेटअप कर लेते हैं तो उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा नोट साइन इन। तो यहाँ पे सेटअप करेंगे फ़ोन पे टच तो आप द्वारा से तो यहाँ पे आपके सामने शुरू वाले पेज पे आ जाता है। तो इस तरीके से दोस्तों आपको प्रोसेस करने के बाद आपको यहाँ पर करना है अपने मोबाइल फ़ोन में वाईफाई कनेक्ट। अपने मोबाइल फ़ोन में आप जब वाईफाई कनेक्ट कर लेंगे यहाँ पर तो इसके बाद आपका ये प्रोसेस आगे बढ़ जाएगा। फिर आगे बढ़ने का दोस्तों जब इसको करेंगे नेक्स्ट, नेक्स्ट करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे कि आपके फ़ोन में गूगल आईडी या पासवर्ड मांगेगा। देखिए यहाँ पे पहले आपको ना डोंट कॉपी, डोंट कॉपी करना है। यहाँ पे आपसे कहेगा पुराना पासवर्ड, अगर आपको पुराना, पुराना पासवर्ड पता है तो आप डाल के इसका Frp bypass कर सकते हैं। अगर नहीं पता है तो आपको यहाँ पे करना है गूगल वाले ऑप्शन पर टच। जैसे इस पर टच करेंगे तो यहाँ पे आपसे पुराना ईमेल आईडी और पासवर्ड डालने के लिए कहेगा। अगर आपको नहीं पता तो इसका Frp bypass कैसे करना है आज आपकी वीडियो में हम बताएंगे। तो दोस्तों ये जो मैं आपको तरीका बता रहा हूँ इस तरीके से आप मोस्टली एंड्रॉयड फ़ोन का Frp bypass कर सकते हो। देखिए फ्रेंड्स, जो ये वाला प्रोसेस है इसमें एरो का निशान नहीं आ रहा तो ये वाला प्रोसेस हमारा काम नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर लॉन्ग टच करने वाला प्रोसेस हमारा काम नहीं कर रहा, तो यहाँ पर हम अगला ट्रिक यूज़ करते हैं, उससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो यहाँ पे दोस्तों आपको वॉल्यूम अप एंड डाउन जो बटन दिख रहा है आपको इन दोनों बटन को एक साथ दबाना है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देखिए हम volume up and volume down इन दोनों बटन को एक साथ दबाएंगे कुछ तरीके से। इस तरीके से दबाने का दोस्तों यहाँ पे आपके सामने आएगा टर्न ऑन वाला ऑप्शन, तो इसको करना है टर्न ऑन। टर्न ऑन करने का द्वारा आपको वॉल्यूम अप एंड डाउन द्वारा से दबाना है इस तरीके से। वॉल्यूम बटन को दोनों को एक साथ दबाने का फिर इस तरीके से ऑप्शन शो हो जाएगा।
Talkback on.
फिर आपको यहाँ पे उल्टा एल बनाना है इस तरीके से। फिर आपके सामने इस तरीके से ऑप्शन शो होगा।
Permission request.
तो यहाँ पे आपको वाइल द use app पर टच करना है फर्स्ट वाले ऑप्शन पे।
While use voice commands to control talkback.
फिर आपको करना है यहाँ पे यूज़ वॉइस कमांड, फिर इस पर डबल टैप करना है इस तरीके से।
Use voice commands button.
फिर गूगल असिस्टेंट ओपन सेटिंग, तो जैसे ही आप यहाँ पे बोल देंगे ओपन सेटिंग, तो इसके बाद आपके सामने यहाँ पे आपके फ़ोन में सेटिंग ओपन हो जाएगी आपके फ़ोन की।
Opening settings.
फिर आपको यहाँ पे दोनों वॉल्यूम बटन दबाकर इस तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन के टॉक बैक को ऑफ कर लेना है।
Talkback off.
तो यहाँ पे देखिए हमारे फ़ोन में टॉक बैक ऑफ हो गया है। अब इसके बाद अपने पेज को स्लाइड करना है ऊपर की तरफ। इसको ऊपर स्लाइड करने के बाद यहाँ पे एडिशनल सेटिंग में आ जाना है। यहाँ पे एडिशनल सेटिंग में आने के बाद अपने पेज को स्लाइड करना है ऊपर की तरफ। यहाँ मिलेगा आपको दोस्तों एक्सेसिबिलिटी वाला ऑप्शन, तो आपको इस पर करना है टच। फिर आपको यहाँ पे करना है एक्सेसिबिलिटी मेन्यू वाले ऑप्शन पर टच। फिर आपको यहाँ से इस मेन्यू को ऑन कर लेना है, इस ऑप्शन को ऑन कर देना है। जैसे आप इसको अनेबल करेंगे फिर ओके करेंगे तो यहाँ पे देखिए एक्सेसिबिलिटी वाला ऑप्शन आ गया है। इस तरीके से आपके सामने ऑप्शन शो हो जाएगा। फिर आपको इसको बैक कर लेना है, फिर बैक कर लेना है। बैक करने के बाद दोस्तों आपको अपने मोबाइल फ़ोन को पूरे इस तरीके से अपने पेज को सिलेक्ट करना है। ऊपर की तरफ जो मेन्यू में आ जाएंगे तो यहाँ पे गूगल वाले ऑप्शन में आ जाना है। इसके बाद यहाँ मिलेगा क्वेश्चन मार्क वाला ऑप्शन, तो ये क्वेश्चन मार्क वाले ऑप्शन पे आपको करना है टच।
क्वेश्चन मार्क वाले ऑप्शन में टच करना है दोस्तों। यहाँ सर्च बार मिलेगा, सर्च बार में आपको टाइप करना है यहाँ पे डी। जैसे दोस्तों आप यहाँ पे डी लिखेंगे तो यहाँ पे आपके सामने आएगा डिलीट, डिसेबल एंड मैनेजर। तो आपको इस पर करना है टच। इस पर टच करने का दोस्तों किस तरह इंटरफेस शो हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको मिलेगा फर्स्ट ऑप्शन, देखिए tap to go application settings. तो आपको इस वाले ऑप्शन पे करना है टच। तो यहाँ पे दोस्तों हमने इस पर जब टच किया तो आपके सामने यहाँ पे आपके मोबाइल फ़ोन के सारे ऐप्स दिख जाएंगे। इसके दोस्तों यहाँ पे थ्री डॉट्स वाला जो ऑप्शन दिख रहा है सेंटर में मोर वाला ऑप्शन, तो इस पर आपको करना है टच। फिर आपको यहाँ मिलेगा शो सिस्टम, तो सिस्टम वाले ऑप्शन पे करना है टच। यहाँ पे आपको सारे सिस्टम्स के ऐप शो हो जाएंगे। फिर यहाँ पे एंड्रॉइड सेटअप पे करना है टच। इसके बाद दोस्तों आपको इसको फोर्स स्टॉप कर देना है, इसको कर देना है ओके। तो यहाँ पे आपको फोर्स स्टॉप हो जाएगा। फिर आपको करना है बैक। इसका दोस्तों अपने पेज को आपको स्लाइड करना है ऊपर की तरफ। यहाँ पे दोस्तों आपको मैं एक और ऐप बता रहा हूँ, उसको आपको फोर्स स्टॉप करना है, जैसे कैरियर सर्विस वाला। तो इसको आपको ओपन करके इसको यहाँ पर करना फोर्स स्टॉप। फोर्स स्टॉप करने के बाद दोस्तों आपको इसको कर देना ओके। यहाँ पे दोस्तों आपको कर देना इसको डिसेबल। फिर आपको इसको करना डिसेबल ऐप। तो इस तरीके से दोस्तों आपको इसको डिसेबल कर देना है। फिर आपको इसको कर लेना है बैक। तो यहाँ पे दोस्तों हमने इसको डिसेबल कर लिया, इसको उसका कर देते हैं बैक। बैक करने के बाद अपने पेज को आपको स्लाइड करना है ऊपर की तरफ। यहाँ पे दोस्तों आपको ढूंढ लेना है गूगल प्ले सर्विस वाले ऑप्शन को। तो यहाँ पे आपको हम दिखाते हैं एक ऐप और है, उसको भी आपको फोर्स स्टॉप और डिसेबल करना है। देखिए फ्रेंड्स, इसमें आपको मिलेगा गूगल प्ले सर्विस वाला ऑप्शन, तो आपको उस पर करना है टच। फिर आपको उसको करना है फोर्स स्टॉप, then इसका दो ओके, और आपको फिर इसको कर देना है डिसेबल। तो आपको डिसेबल पर टच करना है, फिर डिसेबल ऐप कर देना है। डिसेबल करने का दोस्तों आपको इस तरीके से करने का बैक कर लेना है। फिर इस तरीके से दोस्तों अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार कर लेना है रीस्टार्ट, यानी कि बंद करके इसको चालू कर लेना है। तो यहाँ पे दोस्तों जब तक हमारा फ़ोन बंद होकर चालू हो रहा है तब तक प्लीज़ हमारी वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा एंड हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड्स। तो यहाँ पे दोस्तों हमने अपनी वीडियो थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर दिया जिससे कि आपका टाइम वेस्ट ना हो। तो यहाँ पर हमारा फ़ोन हमारा चालू हो गया है। फिर इसके बाद दोस्तों आपका मोबाइल फ़ोन दोबारा से कनेक्ट हो जाएगा। फिर आपको इसको नेक्स्ट नेक्स्ट करके इसका सेटअप करना है। तो यहाँ पे दोस्तों यहाँ करना है डोंट कॉपी। डोंट कॉपी करने का दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लेगा आपका। तो यहाँ पे चेकिंग फॉर अपडेट्स हो रहा है, तो थोड़ा सा आपको करना है वेट। थोड़ी देर वेट करने का दोस्तों आपके सामने यहाँ पे चेकिंग अपडेट्स हो जाएंगे। तो एक कुछ तरह का इंटरफेस शो होगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको इस तरीके से टैप करना है, जो एक्सेसिबिलिटी हमने ऑन किया तो इस तरीके से आपको इस पर टच करना है। और यहाँ पर दोस्तों जो गूगल वाला असिस्टेंट का ऑप्शन दिख रहा है, गूगल असिस्टेंट पे आपको टच करना है इस तरीके से। फिर यहाँ पे जैसे आपको सेटिंग वाला ऑप्शन दिखेगा तो आपको यहाँ पे सेटिंग वाला ऑप्शन पे आकर यहाँ डिसेबल जो हमने ऐप किया था इसको आपको करना है अनेबल। तो इस तरह से दोस्तों आपको इसकी सेटिंग करके इसको अनेबल कर लेना है। देखिए अब यहाँ पे हम सेटिंग में देख रहे हैं तो यहाँ पे हमारा ये अनेबल हो गया है, डिसेबल वाला जो ऐप हमने कर रखा था। फिर इसके बाद दोस्तों आपको इसको कट कर देना है, फोर स्टॉप कर देना है, इसको ओके कर देना है। फिर आपको इसको कर लेना है बैक। बैक करने का दोस्तों इसका सेटअप हम करके देखते हैं। तो इसको हम सेटअप होने देंगे, चेकिंग फॉर अपडेट्स हो रहा है। फिर इसके बाद देखिए आपके सामने है गूगल सर्विस, फिर आपको इसका कर देना है मोर एंड एक्सेप्ट। फिर इसके बाद दोस्तों आपको करना है इसको स्किप। स्किप करना है तो ओके करना है। फिर यहाँ पे कहे गेटिंग योर फ़ोन रेडी, तो यहाँ पे थोड़ा सा करना है आपको वेट। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे सारा प्रोसेस हो गया। तो इसको करना है नेक्स्ट एंड एग्री।
फिर आपको इसको करना है नेक्स्ट। फिर यहाँ पर सेटअप कंप्लीट दिखा रहा है तो आपको इसको नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पे दोस्तों आपको थोड़ी देर में फ़ोन देखिए ऑन हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने एम आई या रेडमी फ़ोन के जिसका M I version Android version तेरह है यानी कि थर्टीन है, तो इस तरीके से आप Miui 13 वाले मोबाइल का Frp bypass कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा एंड हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा फ्रेंड्स। तो इस तरीके से आप मोस्टली एंड्रॉइड फ़ोन का Frp bypass कर सकते हैं।